जिन्दगी भागदोड का नाम है बढ़ते रहना ही जीवन का उद्देश होता है लेकिन जब शरीर और मन ठकने लगे तब आपने सोचा है कि आगे की गाड़ी कैसे चलेगी चलिए आपकी इसी चुन्ता को हम दूर की देते हैं नमस्कार आप देखरें बिजवनी और मैं हूँ आपके साथ श्रेय अठाकर गैरंटीड रिटर्न और टैक्स लाब का फाइदा कौन नहीं उठाना चाहते हैं ऐसे में हमारे नजर में कोई एक स्कीम ध्यान में आ रही है तो वो है पीपीएफ पीपीएफ यानि पब्लिक प् पब्लिक प्रोविरेंट फंड भारत में सबसे लोगप्रिय बचत योजनाओं में से एक है यहां आपको भारत सरकार के तरफ से गैरंटीड रिटर्न और टैक्स में लाभ मिलेगा मौजदा समय में पीपीएफ पर सालाना 7.1 फीजदी का ब्याज मिल रहा है वही इस बचत योजना में निवेश करके आप इंकम टैक्स एक्ट के स्टेक्शन 80C के तहत टैक्स बेनिफिट भी ले सकते हैं आसान भाशा में कहीं तो आपको पीपीएफ स्कीम में डेढ़ लाख रुपए तक निवेश का डिक्शन मिल जाएगा उपर से आपको पीपीएफ से कमाई ग पजना पड़ेगा पीपीएफ अकाउंट खोलने के लिए कोई बड़ी रकम की जरुरत नहीं है आप ये अकाउंट मात्र सो रुपए से भी खुलवा सकते हैं लेकिन हर साल आपको मिनिमम पान्सो रुपए और अधिक्तम डेढ़ लाख रुपए जमा करना होगा फिलाल प पीपीएफ अकाउंट पर 7.1 का ब्याज मिल रहा है ये भले ही देखने में छोटा अगडा लग रहा हो लेकिन अगर आपने स्कीन से कंपाउंडिंग का फाइदा ले लिया तो आपकी तो बल्ले-बल्ले हैं कंपाउंडिंग से छोटा निवेश भी अच्छा खासा बढ़ होता है अब एक्जांपल से समझे कि कैसे सालाना मात्र डेढ़ लाक रुपे की निवेश से आप करोड़ पती बन सकते हैं अगर आपने हर साल डेढ़ लाक रुपे पीप अकाउंट में 25 साल तक इन्वेस्ट किया तो आप करोड़ पती बन जाएंगे अब वह कैसे होगा य अब जानिये आपको इस पर कितना इंट्रेस्ट मिलेगा तो जणाब आपको अपने इन्वेस्टेड अमाउंट पर 7.1 फीजदी की सालाना अधर से कंपाउंडेट फाइदे के साथ 65,055,055 रुपे का ब्याज मिलेगा अब जैसे ही आपका मेचॉरिटी का समय आ जाएगा तो आपको 37,055,055 रुपे यानि पूरे 1.3,085,055 रुपे मिल जाएंगे तो बन गए न आप भी करोड़ पती इसके और क्या-क्या फाइदे हैं ज़रा इस पे भी नज़र डाल लेज़े आपको PPF की निवेश पर गैरेंटीड रिटर्न मिलेगा आपको मार्केट के उता ज़राफ से कोई लेना देना नहीं होगा आपकी इन्वेस्टमेंट पूरी तरह रिस्क फ्री रहेगी आप इस PPF अकाउंट पर लोन भी ले सकते हैं अब लोन की सुविधा कैसे मिलेगे इसको भी चान लेज़े आप लोन की ये सुविधा स्कीम के छटे फाइनेंशल येर और आपका ज़रूरी काम भी हो जाता है PPF लोन की ब्याजदर PPF अकाउंट के इंट्रेस्ट रेट से सिर्फ एक प्रतिशवत ज्यादा होती है जो परसनल लोन के मुकाबले काफी कम होती है हाला कि 5 साल पूरे होने के बाद इस पर लोन की सुविधा नहीं मिलती क्योंकि इ अब इस स्कीम के फाइदी तो बहुत है तो बतादें आप मिच्वारिटी के बाद भी अपनी PPF अकाउंट को चालू रख सकते हैं अब वो कैसे होगा ये भी जान लेजिए PPF अकाउंट 15 साल पर मिच्वार हो जाता है लेकिन अगर आप इसमें कमपाउंडिंग का फाइदा और ज्यादा समय तक उठाना चाहते हैं तो 15 साल के बाद भी आप इस अकाउंट को चालू रख सकते हैं आप जुतनी बार चाहें 5-5 साल के ले PPF अकाउंट का खाता विस्तार यानि एक्स्टेंट करवा सकते हैं अब जाते जाते इस स्कीम से निकलने का रास्ता भी जान लीजिए ऐसा है कि आदमी का जीवन हर समय एक समान नहीं होता है कभी कोई बिमारी या कोई आकासमिक पढ़ जाती है ऐसे में आप PPF अकाउंट से पैसा कैसे निकालेंगे यह हम आपको बता देते हैं अगर आपके बच्चे बिमार हो जाएं तो ऐसी स्थिती में आप 5 साल बाद PPF अकाउंट में जमार अकम को निकाल सकते हैं ऐसी स्थिती में आपकी जमार राश्वी की ब्य को लाइक और शेर करना ना भूले साथ साथ जो हमारे न्यू विएर्स हैं वो भी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले